तो गाइस आज हमने बनाया किचिन में बटा का पौवा जो काफी टेस्टी बनता है और एकतम सिंपल पिल्कुल आशान तरीकेशे तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं गाइस उससे पहले कुपिद रानुविंदी किचिन में आप शबी का श्ट्वागत है तो आज ह पार्ट में तोड़ के डिवाइट कर लिया है और अब हम चलते हैं ना बॉइल करने की तरफ तो यह काफी कच्छे होते हैं तो बहुत जादा इन्हें पकाने की जरूरत नहीं होती है स्रफ एक सीटे में ही अच्छे से बॉइल हो जाते हैं और एकदम ताजे ताजे थे तो अब मैंने ने तोड़ के तयार कर लिया है तो अब हम चलते हैं बॉइल करने की तरफ तो आब यहां पर हमने कोकर में पानी एड़ कर दिया है और ऊपर से मकाई एड़ कर देंगे तो पानी हमें कोकर में इतना एड़ करना है हमारी मकाई अच्छे से डूब जाए और सा प्रच्छ किरे थे थे साथ हमें पवा की तयारि कर लेते हमारी मकाई अच्छ से तच्छते कि पौईल हो के तयार होगी कि तो मैंने एक बाउल भर के पवह लेए हैं और पानी अट कर दिया है तो पौः में बहुत जादा रगड़ के । नहीं धोना है सरफ हलके हातों से इसे पौहा को हिलाना है और इसमें जो भी डश्ट वगएरे होगी वो निकल जाएगी तो पौहा का पानी निकाल देते हैं पांच मिनट के लिए हमने इने साइट रख दिया था और यह भी अच्छे से फीक चुके हैं अच्छे से फूल गए हैं और यहां पर हमारी मकाई भी बॉइल हो चुकी है एक सीटी आ गई है कोकर को पांच मिनट के लिए हमने साइट ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और अब यहां पर हम मकाई को निकाल लेते हैं तो यहां पर बहुत जादा सुष्ट कोन एड़ करने वाली नहीं हू हो गई हैं इसे मैं सारि बहां निकाल के लग देती हूं काफि गर्म है यह और भाहर ठंडी हो चाएगी मूफली को रोष्ट कर लिया है तो मूफली को हमें चटकने तक इसे अच्छे से भूनना है और अब इसे हम निकाल लेते हैं मूफली हाँ पर भून चुकी है और अब यहाँ पर हम इसमें एक चमस राई एट करेंगे राई को हमें अच्छे से चटकने तक से भून लेना है राई भून चुकी है उपर से कटा हुआ ओनियन तीन से चार यहाँ पर हरी मिची और उपर से अब यहाँ पर हम करीपता आड़ करेंगे तो करीपता मैं बाद में ही आड़ करती हूँ क्योंकि पहले अगर आड़ करती हूँ तो तेल में बहुत जादा यह चटकते हैं इसलिए करीपती को बाद में ही आड़ करें और अब हम यहाँ पर ओनियन को अच्छे से गोल्डन होने तक थोड़ा भून लेंगे उसके बाद यहाँ पर मैं आदा चमच इसमें काली मिर्च फाउडर आड़ कर रही हूँ और स्रक दो पिंच यहाँ पर हल्दी आड़ कर रही हूँ हल्दी बहुत जादा पोहा में नहीं अच्छी लगती है तो कमी ही आड़ करें और थोड़ा सा चलाने के बाद ओपर से मैंने इसमें एक वॉयल किया हूआ इसमें आलू भी आड़ किया है जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था स्रौण अन्स्वा नमख आड़ करेंगे और ऊपर से पोहा आड़ कर देंगे अब पौहे को अच्छे से मिला लेना है अच्छे से चला कर इसमें जो मसाला बगएर है वो अच्छे से आजाए पूरे पौहा में यहाँ पर गैस को बिल्कुल धीमा कर देना है और पौवा को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हमें आपर जो सुष्ट कौन है वो आड़ करेंगे और रोस्टेड मुफली आड़ करेंगे तो अच्छे सा हमारा पौवा है अभी मिक्स हो चुका है और शाले के शाथ अब हमारे सुष्ट कौन भी आ गए है और यहाँ पर रोस्टेड मुफली भी आ गई है इसे भी मिक्स कर देते हैं सुष्ट कौन के साथ जब पौवा बनाते हैं तो काफी टेस्टी हो काफी बढ़िया बनते हैं एक बार आप इस तरह से पौवा जरूर बनाएं बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो अब यहां पर हमने विक्स कर दिया है अच्छे से और ऊपर से मैंने इसमे एक मैगी मसाला पाउच पी एड किया है और थोड़ी से यांपर धन्या पत्ती एड की है इसो अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो गायस हमारे पॉहा बनकर ready हो गए है विल्कुल खाने के लिए है तयार है इन्हें आप गर्मा गर्म सर्फ कर सकते हैं तो गायस अगर आज कि हमारे पौहा रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस रेसिपी को एक और मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियो में नेस्ट रेसीपी के साथ तब तक के लिए थैंक यू बाए बाए